Hello everyone, welcome to my channel stock satellite. चलिए देख लेते हैं आज मार्केट कैसा गया, कल मार्केट कैसा जा सकता है, उसके पीछे क्या लॉजिक है, एंड कल intraday के लिए कौन कौन सा स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे सकता है। मैं सात आठ दिनों से कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाया because of the health reason. मैं फादर को लेकर थोड़ा बाहर गया था, आप लोगों से पहले इन्फॉर्म किया था। बहुत लोगों को शायद पता नहीं था, उन लोगों ने मुझे मैसेज भी किया Instagram के थ्रू से कि सर आपका कोई भी वीडियो अपलोड नहीं हो रहा है, क्या रीज़न है, क्या है। तो मैंने कुछ लोगों को मैसेज भी किया था कि मैं थोड़ा बाहर हूँ, मैंने कम्युनिटी पोस्ट भी डाला था इसीलिए कि मैं थोड़ा बाहर हूँ, इसीलिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ। मैंने कोशिश तो किया, सोचा था कि मैं वीडियो अपलोड करूँगा, लैपटॉप वगैरह भी लेके गया था, लेकिन मुझे एकदम टाइम नहीं मिला। I am so sorry for that. लेकिन अभी से कंटिन्यूसली जो वीडियो मैं अपलोड करता था पहले डेली वीकली बेसिस में, वो सारा वीडियो आपको डेली के और वीकली टाइम फ्रेम में मिल जाएगा। एनीवे, सबसे पहले bank nifty देख लेते हैं डेली टाइम फ्रेम में। देखिए, भले ही मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया, लेकिन मार्केट में ये जो करेक्शन आपको थोड़ा बहुत दिख रहा है, ये मैंने पहले ही आप लोगों से शेयर कर दिया था। ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम में अब मार्केट आज दो तीन दिन से एक ही रेंज के अंदर घूम रहा है। अपर साइड में कल देखिए 500-600 पॉइंट के अंदर मोमेंटम किया, आज जो रेंज और नैरो हो गया, साढ़े तीन सौ पॉइंट्स के अंदर आज मार्केट मोमेंटम किया, sideways to consolidation momentum मैं कह सकता हूँ इसको। वीकली टाइम फ्रेम में ये जो एक शूटिंग स्टार जैसा कैंडल आपको दिख रहा है बीच में, ये जो बना एक सिंगल वीक में, ये जब बना नहीं था उस टाइम मैंने बताया था कि मार्केट थोड़ा सा नीचे की साइड में आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे फ्रेश बायर्स नहीं है। मैं यहाँ पे एक वीडियो ऑलरेडी खोल के रखा हूँ, मेरे ही चैनल का वीडियो है, nifty 50 bank nifty मैंने बारह तारीख को अपलोड किया था। इस टाइम में वो कैंडल बना भी नहीं था, आप देख लीजिए।
अच्छा तो ये अभी एक सपोर्ट की तरह काम करना चाहिए। जैसे निफ्टी में हम लोगों ने देखा तो ये सारा लेवल से अगर सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाता है तो एक अच्छा प्राइस एक्शन भी बिल्ड हो सकता है, क्योंकि ये ऑल टाइम हाई पे चल रहा है नया। जैसे निफ्टी में मैंने बताया अभी जो साइकोलॉजी काम कर रहा है, नया जो बायर्स है एक्यूमुलेट नहीं हो रहा है। अगर प्राइस नीचे आता है उनको एक, एक डिस्काउंट प्राइस में कोई भी चीज़ मिलेगा तो वो लोग खरीदेंगे, उसके बाद ही नया बायर्स यहाँ पे एक्टिव होंगे। नहीं तो अभी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, नया बायर्स अभी एक्टिव होने का चांसेस कम है।
ठीक है, तो मैंने उस टाइम में बता भी दिया था आप लोगों को कि मार्केट ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। बहुत लोग सोच रहे थे कंटिन्यूसली प्राइस ऊपर जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता दोस्तों। आप ही सोचिए ना, अगर आप बायर हो, आपको दिख रहा है कंटिन्यूसली एक चीज़ का बाई मतलब प्राइस बढ़ रहा है, तो आप वेट करोगे कि प्राइस थोड़ा घटने दो, एक अच्छा प्राइस में मिलने दो, उसके बाद मैं बाई करूँगा। बहुत लोग यहाँ पे बाई करेंगे, बहुत लोग और नीचे आएगा और बाई करेंगे, लेकिन मैक्सिमम जो बड़े प्लेयर्स हैं वो लोग वेट करेंगे कि उनको एक अच्छा प्राइस में दिखेगा कि यहाँ पे एक अच्छा प्राइस में दिख रहा है, ये एक अच्छा एक ब्रेकआउट पॉइंट था, इस लेवल के पास आएगा तब हम लोग बाई करेंगे। ऐसा बहुत लोग सोच के बैठे, इसीलिए फ्रेश बायर्स यहाँ पे एक्टिव नहीं होंगे, इसलिए कंटिन्यूसली प्राइस ऊपर नहीं जा सकता, ये मैंने पहले ही बताया था। एनीवे, डेली टाइम फ्रेम में हम लोगों ने बात कर लिया, अगले फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में चलते एग्जैक्टली कल का क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, मार्केट आज एक रेंज के अंदर फंसा रहा। पहले भी एक चीज़ मैं आप लोगों से शेयर कर चुका हूँ मल्टीपल टाइम्स कि कोई भी एक रेंज का मिडिल पॉइंट बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट या रेजिस्टेंस के तरह काम कर सकता है, डिपेंड करता है प्राइस ऊपर से नीचे आ रहा है या नीचे से ऊपर जा रहा है। तो हम लोगों के लिए मिडिल पॉइंट क्या था, forty three thousand five hundred, which was acting as a good support previously, but ये ब्रेक हो चुका है, तो अब ये अच्छा एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, ये वाला फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का लेवल।
अभी यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड करने की जरूरत नहीं है। 43,000 लेवल के आसपास आके प्राइस मल्टीपल टाइम रिजेक्शन ले चुका है। ये 40-60 पॉइंट्स का रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ले चुका है। और नीचे के साइड में देखिए, ये जो नीचे जो लोज है कंटिन्यूअसली अपर साइड में शिफ्ट हो रहा है, ठीक है। तो प्राइस थोड़ा ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। अगर मैं यहाँ पे एक प्राइस एक्शन भी ड्रॉ करूँ, एक असेंडिंग ट्रायंगल जैसा पैटर्न बन रहा है। अगर प्राइस कल फ्लैट खुलता है उसके बाद 43,500 के ऊपर या 510 के ऊपर ब्रेकआउट करता है। अभी देखिए यहाँ पे दो चीज़ है, बहुत लोग बोलते हैं कि ब्रेकआउट मतलब एक 5 मिनट्स का 3 मिनट्स का कैंडल निकल गया हम लोग बाई कर लेंगे, ऐसा मत करना। बहुत बार बाई करने से अच्छा प्रॉफिट मिलता है, लेकिन मैक्सिमम केसेस में वो फॉल्स हो जाता है, क्योंकि सेलर फिर एक्टिव हो जाता है, फिर सेलिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। तो मैं बोलता हूँ एक ब्रेकआउट होने दो, उसके बाद थोड़ा वेट करो, यहाँ पे थोड़ा सस्टेन करना चाहिए। ऐसे नहीं एक कैंडल ऊपर क्लोज दिया बाई कर लिया, 15 मिनट्स का कैंडल क्लोज करने दो, प्राइस थोड़ा सस्टेन करना दो, एक दो कैंडल 5 मिनट्स का, उसके बाद यहाँ पे एंट्री करो। अपर साइड में अच्छा मोमेंटम कर सकता है, 600, 700, 800, ये सारा लेवल अपर साइड में दिखा सकता है, अच्छा मोमेंटम अप साइड में कर सकता है अगर 500 के ऊपर प्राइस सस्टेन करना स्टार्ट कर दिया फ्लैट खुलने के बाद, ठीक है। हम लोग सेलिंग कब करेंगे? देखिए सेलिंग का भी कोई सिनेरियो बन नहीं रहा, क्योंकि यहाँ पे कंटिन्यूअसली स्विंग्स को अपर साइड में प्राइस शिफ्ट कर रहा है, प्राइस एक्शन भी हमें डिफाइन कर रहा है, बाइंग साइड में जाना है। सेलिंग कब बनेगा? अगर मार्केट गैप डाउन खुल गया। एग्रेसिव सेलिंग हम लोग जो डे का लो है मतलब 40,080 से लेके 40,000 का राउंड लेवल, इसके नीचे ही करेंगे। अगर प्राइस गैप डाउन खुल के इसके नीचे निकलना स्टार्ट करता है तब हम लोग एग्रेसिव सेलिंग कर सकते हैं। अगर प्राइस इस जोन के अंदर कहीं पे भी खुलता है, यहाँ पे खुलता है, तो हम लोग ट्रेड थोड़ा अवॉइड करेंगे, क्योंकि वोलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है, अपर साइड में रेजिस्टेंस है, डाउन साइड में सपोर्ट है। अगर बहुत सारा ज़्यादा क्वांटिटी लेके ट्राई करते हो, छोटा मोटा अगर आप एंट्री करना चाहते हो तो ये जो स्विंग है, इस स्विंग के ब्रेक पे आप थोड़ा एंट्री कर सकते हो, डे लो तक का आपका टारगेट रहेगा। अगर डे लो के पास अगर टाइम स्पेंड करना स्टार्ट करता है, उसके बाद इसके नीचे एक ब्रेक डाउन करता है, तब अच्छा सेलिंग साइड में मोमेंटम कर सकता है, 200-300 पॉइंट आराम, 100-200 पॉइंट नीचे की साइड में अच्छा मोमेंटम कर सकता है, ठीक है। अगर मार्केट में गैप डाउन खुल गया तो सिनेरियो क्या है, 43,300 के ऊपर अगर कहीं पे खुलता है तो हम लोग वेट करेंगे, 300 के नीचे कहीं पे खुलता है इस लेवल पे तो हम लोग वेट करेंगे, जब तक 43,080 तो 43,000 का राउंड लेवल ब्रेक नहीं करता तब तक एंट्री नहीं करेंगे। अगर ब्रेक कर देता है तब हम लोग नीचे की साइड में एंट्री कर सकते हैं, एग्रेसिव सेलिंग कर सकते हैं, ठीक है। अगर बैक मतलब प्राइस Gap Up खुल जाता है, मतलब 43,500 के ऊपर कहीं पे खुलता है, अगर 500 के ऊपर कहाँ पे खुलता है, देखिए मल्टीपल यहाँ पे एक एक राउंड लेवल का जोन है, 600, 700, 800। अगर 500 के ऊपर यहाँ पे कहीं पे भी खुलता है, 600 टू 500 के बीच में कहीं पे खुलता है तो वेट करेंगे। प्राइस अगर इसमें थोड़ा स्टे करता है, स्टे कर जाता है, मतलब यहाँ से जिन लोगों ने भी शॉर्ट किया उनका एक शॉर्ट कवरिंग आ सकता है, तो 600 के ऊपर ब्रेकआउट बेसिस में फिर ट्रेड करेंगे। फिर 200 पॉइंट अपर साइड में टारगेट रहेगा 700, 800 या 40,700, 43,780, 790, ये सारा अपर साइड में टारगेट दिखा सकता है प्राइस, ठीक है।
अगर प्राइस बहुत बड़ा Gap Up खुल गया तो या बहुत बड़ा गैप डाउन खुल गया, दोनों सिनेरियो में हम लोगों को सिंपली वेट करना है। प्राइस को कहाँ जाना है, प्राइस ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, उसके बाद उस हिसाब से कैसा कैंडल बन रहा है। अगर प्राइस बहुत बड़ा Gap Up खुल गया, 700 के आसपास कहीं पे खुल गया, उसके बाद प्राइस नीचे आके 500 से कोई भी एक रिजेक्शन कैंडल बना रहा है, हैमर टाइप का कैंडल, तो जैसे इसका ब्रेकआउट होगा इसके नीचे का स्टॉप लॉस डाल के मैं बाइंग साइड में प्लान करूंगा। अगर खुलने के बाद कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है और ये जहां से सेल किया था इसके ऊपर एक कैंडल क्लोज कर देता है, तब यहाँ पे एग्रेसिव एक शॉर्ट कवरिंग आ सकता है, लेकिन वो होने का चांसेस थोड़ा प्रोबेबिलिटी मुझे कम लग रहा है, ठीक है। तो ऐसा हम लोग वेट करेंगे। अगर क्या बहुत बड़ा Gap Up गैप डाउन खुला, वेट करेंगे। अगर मार्केट इस रेंज के अंदर कहीं भी खुलता है जो मैंने आप लोगों से शेयर किया, तो उस हिसाब से हम लोग सपोर्ट या रेजिस्टेंस के ऊपर बेस करके सेल या बाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी आज फ्लैट खुला compare to bank Nifty. Nifty का मोमेंटम थोड़ा बेटर था, एक वन साइडेड मोमेंटम हम लोग को थोड़ा बहुत देखने के लिए मिला और मार्केट क्लोज अराउंड 18,420 के आसपास दिया है। कल के लिए एग्जैक्टली क्या प्लानिंग रहेगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे bank nifty हम लोगों ने देखा मार्केट 350 पॉइंट्स के आसपास मार्केट दोनों साइड मोमेंटम किया, लेकिन निफ्टी में मार्केट खुलने के बाद एक 50 मोमेंटम आया, टोटल मोमेंटम का 50% सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पे अपर साइड मोमेंटम किया। तो जिन्होंने भी यहाँ पे बाई किया होगा अच्छा एक रिटर्न आपको मिल चुका होगा और वो लोग प्राइस अभी भी होल्ड कर रहे हैं क्योंकि उनका व्यू है मार्केट ऊपर जा सकता है और प्रोबेबिलिटी भी ये है कि कल मार्केट थोड़ा Gap Up खुल सकता है। अभी देखिए ग्लोबल मार्केट तो मैंने कंट्रोल में नहीं है तो उसका मैं बता नहीं सकता, लेकिन प्राइस एक्शन थोड़ा अपर साइड में दिखा रहा है। अभी हम लोगों का व्यू क्या रहेगा, देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। मार्केट क्लोज दिया 18,420 के आसपास, तो 18,450 जो हम लोगों के लिए एक रेजिस्टेंस जोन है, अगर इसके ऊपर प्राइस निकलता है, फ्लैट खुलता है, मतलब मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर प्राइस फ्लैट खुलता है 450 के ऊपर एक ब्रेकआउट दे देता है, हम लोग बाई कर सकते हैं। 18,500 तक का इनिशियल टारगेट रहेगा। 500 के पास एक स्ट्रॉन्ग ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है क्योंकि previously it was acting as a good support, इसके नीचे निकल चुका है तो 18,500 will act as a good resistance now, ठीक है। तो यहाँ से एक रेजिस्टेंस ले सकता है तो प्रॉफिट बुक कर लेंगे। अगर इसके ऊपर प्राइस ब्रेकआउट कर देता है, यहाँ पे अगर टाइम स्पेंड करता है, वेट करता है, फिर ब्रेकआउट करता है, कैसे भी एक ब्रेकआउट कर देता है और 500 के ऊपर एक दो कैंडल सस्टेन करना स्टार्ट करता है, तो यहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग आ सकता है अपर साइड में, फिर एक डायरेक्शन मूवमेंट हम लोग को मिल सकता है 18,550, 600, ये सारा लेवल अपर साइड में मार्केट दिखा सकता है, ठीक है। अगर मार्केट Gap Up खुल गया, मतलब जो मैं बता रहा था कि प्राइस कंटिन्यूसली वो लोग होल्ड कर रहे हैं अपने प्राइस को, तो Gap Up खुलने का प्रोबेबिलिटी है। तो अगर 500 के बीच में कहीं पे खुलता है, मतलब, मतलब बिटवीन 500 टू 450 इस बीच में कहीं पे भी खुलता है, तो मैं पहले ही बता दिया इसके नीचे निकलेगा तो हम लोग कुछ नहीं करेंगे। अगर 500 के ऊपर निकलता है, सस्टेन करता है, तो हम लोग बाइंग साइड में प्लान कर सकते हैं, डायरेक्शन मोमेंटम मिल सकता है, ठीक है। अगर मार्केट गैप डाउन खुल गया तो हम लोग का प्ले एक्शन क्या रहेगा, देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। 18,400 का यहाँ पे लेवल है जो मार्केट ने ब्रेक किया है, जो एक सपोर्ट की तरह काम करना चाहिए। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट फ्लैट खुलता है या मार्केट अगर गैप डाउन खुलता है 18,400 के ऊपर फ्लैट खुलता है तो हम लोग बाइंग के बारे में सोचेंगे।
अगर 18,400 के नीचे कहीं पे खुलता है तो हम लोग थोड़ा सेलिंग साइड में प्लान कर सकते हैं, लेकिन इमीडिएट सेल नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे एक स्विंग है, यहाँ पे स्विंग है, मल्टीपल स्विंग यहाँ पे है, which will act as a good support. तो जब तक प्राइस 18,380 के ऊपर है या 400 के नीचे या इस बिटवीन 20 पॉइंट्स के अंदर है, हम लोग सेल या बाई कुछ नहीं करेंगे। 18,380 के नीचे अगर मार्केट निकलना स्टार्ट करता है तब हम लोग थोड़ा एग्रेसिव नहीं, वो क्वांटिटी को कम रखेंगे, अगर पॉसिबल हो तो हाफ रखेंगे, थोड़ा सेलिंग कर सकते हैं 18,340, then 18,330, ये सारा लेवल नीचे की साइड में थोड़ा दिखा सकता है। अगर प्राइस 18,000, मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर प्राइस बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है ये इस लेवल के नीचे, मतलब 18,340 50 के आसपास कहीं पे खुलता है, 18,325 के नीचे, 18,325, ये जो जहाँ पे एक, एक डबल बॉटम जैसा सिनेरियो बना के ऊपर गया था, अगर इसके नीचे एक क्लोजिंग दे देता है हम लोग एग्रेसिव सेलिंग कर सकते हैं। 18,300, 18,300, 18,280, ये सारा लेवल मार्केट दिखा सकता है। अगर आज का डे का लो जो बनाया था इसके नीचे निकलता है तो और बड़ा नीचे साइड में मोमेंटम कर सकता है आने वाले टाइम में भी, ठीक है। तो market gap up gap down खुलता है उस हिसाब से हम लोग का ट्रेडिंग प्लान रहेगा। अगर फ्लैट खुलता है तो हम लोग बाइंग के बारे में सोचेंगे, Gap Up खुलता है तो देखेंगे मार्केट कहाँ पे खुल रहा है, उस हिसाब से हम लोग प्लान करेंगे। अगर 500 टू 500 टू 400 के बीच में, 450 के बीच में खुल रहा है तो वेट करेंगे, 500 का ब्रेकआउट में ट्रेड करेंगे। अगर बहुत बड़ा Gap Up खुल रहा है 500 के आसपास, फिर नीचे आ रहा है इस लेवल से सपोर्ट लेके फिर ऊपर जा रहा है, तब हम लोग बाइंग कर सकते हैं। अगर मार्केट बहुत बड़ा गैप डाउन खुल गया, सेलिंग करेंगे हम लोग जब तक 18,325 का लेवल ब्रेक नहीं होता। अगर ये ब्रेक करता है सेलिंग करेंगे, डे लो तक का इनिशियली टारगेट रहेगा, ठीक है। चलिए कल के intraday के लिए स्टॉक्स देख लेते हैं। सबसे पहला स्टॉक है एक्सिस बैंक। यहाँ पे बाइंग एंट्री बन रहा है, रेजिस्टेंस के आसपास होल्ड कर रहा है, 950 के ऊपर निकलते हैं हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। 956 का फर्स्ट टारगेट है, 960 का सेकंड टारगेट रहेगा। स्टॉप लॉस आप 947 का स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए गोदरेज प्रॉपर्टीज। ये भी एक अच्छा रेजिस्टेंस के आसपास होल्ड कर रहा है, यहाँ पे प्राइस अभी होल्ड कर रहा है। अगर इसके ऊपर निकलता है एक ब्रेकआउट दे देता है तो हम लोग 1320 के ऊपर ब्रेकआउट बेसिस में एंट्री करेंगे। 1335 तक का इनिशियल टारगेट रहेगा, 1312 का स्टॉप लॉस डाल के बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है हम लोग के लिए डाबर। एक अच्छा रेजिस्टेंस लेवल से मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस ले चुका है। यहाँ से रेजिस्टेंस लेने के बाद प्राइस इसी लेवल के आसपास होल्ड कर रहा है। अगर प्राइस खुलता है उसके बाद ब्रेकआउट करता है हम लोग बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं 590 के ऊपर। 594 का फर्स्ट टारगेट, देन 598 का सेकंड टारगेट रहेगा। स्टॉप लॉस आप 587.50 का डाल के बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं। लास्ट स्टॉक है महिंद्रा एंड महिंद्रा, बहुत ही अच्छा मोमेंटम रहा। यहाँ पे कहीं ना कहीं और ज़्यादा मोमेंटम दे सकता है क्योंकि डेली टाइम फ्रेम में एक बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न बना है और इसी लेवल का पास से एक रिजेक्शन लिया है। अगर 1294 के ऊपर निकलता है तो हम लोग बाई कर सकते हैं। 1302 का फर्स्ट टारगेट रहेगा। ये एक ग्राउंड लेवल है तो यहाँ से अगर प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है क्योंकि जिन्होंने भी बाई किया होगा उन्होंने अभी तक प्रॉपर प्रॉफिट बुकिंग नहीं किया। अगर यहाँ पे होल्ड करने के बाद फिर से ब्रेकआउट कर देता है हम लोग स्टॉप लॉस टेल करके इसको होल्ड करेंगे। 1310 तक का टारगेट ये बाद में दिखा सकता है, ठीक है। स्टॉप लॉस आप 1289 का डाल के बाइंग साइड में एंट्री कर सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे।